Mr Expert Hussain Sir के चैनल पर आपका तहे दिल से स्वागत है। आज हम लेसन नाइन को पढ़ने जा रहे हैं। इसमें आपको रीडिंग और आपकी सही प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस होगी। तो चलिए let's go to start. Find your sweets. इसको यूअर नहीं पढ़ेंगे, पढ़ने में इसको हम योर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? योर। फाइंड का मतलब होता है ढूंढना, ढूंढो। योर स्वीट्स, आपकी मिठाई, आपकी मिठाई ढूंढो, या आप यूं भी कह सकते हैं अपनी मिठाइयाँ ढूंढें। सीमा, यहाँ पर है Seema, mother made some sweets today. Seema, Seema कहती हैं मदर मेड, माँ ने बनाई है। क्या बनाई है? सम स्वीट्स, कुछ मिठाइयाँ। टुडे, आज। इसको सही प्रोनाउंस कैसे करेंगे? माँ ने आज कुछ मिठाइयाँ बनाई हैं। मीना, मीना कहती है, क्या कहती है? डू यू नो, क्या तुम्हें पता है? वेयर दे आर, वे कहाँ हैं? मीना, नो, नहीं, आई डू नॉट, या इसे ऐसे भी पढ़ सकते हैं आई डोंट या आई डू नॉट, मैं नहीं करती। क्या नहीं करती? मदर, माँ कहती है आई हैव, ये आई और एस्ट्रोफिक एस के साथ में वी और ई है ना, इसको पढ़ने में, सही पढ़ने में क्या पढ़ते हैं? I have kept them. I have, इसको केप्ट पढ़ेंगे और इसको देम पढ़ेंगे। केप्ट का मतलब होता है रखा या रखना, देम मतलब उन्हें। आई हैव केप्ट देम, मैंने उन्हें रखी है। कहाँ पे रखी है? फॉर यू, तुम्हारे लिए, आपके लिए, मैंने उन्हें आपके लिए रखी है। इन टू प्लेसेस, दो जगहों पर रखी है। मैंने उन्हें आपके लिए दो जगहों पर रखी है। माँ कहती हैं कैन यू फाइंड देम, क्या तुम उन्हें ढूंढ सकती हो? कैन का मतलब होता है सकते हैं, सकते हैं या सकती हो। यू मतलब तुम, फाइंड मतलब ढूंढना, देम मतलब उन्हें। क्या तुम उन्हें ढूंढ सकती हो? Meena, you go first. Meena, you go first, तुम पहले जाओ। You are the, you are the, इसको क्या पढ़ते हैं? You are the younger one, तुम छोटे हो।
मीना, मीना कहती हैं प्लीज़ हेल्प मी माँ। मीना कहती हैं, क्या कहती हैं? प्लीज़ हेल्प मी माँ। प्लीज़ का मतलब होता है मेहरबानी करके, कृपया कर करके, हेल्प मी माँ, माँ हमारी मदद करो, माँ हमारी मदद करो, या इसको ऐसे भी कह सकते हैं माँ हमारी मदद कीजिए, मम्मी हमारी मदद कीजिए। मदर, माँ क्या कहती है? अब माँ मदद करने के लिए कहती है, क्या कहती है माँ? Go to the kitchen, kitchen की ओर जाओ। किचन मतलब रसोई, रसोई की ओर जाओ। ऑन का मतलब होता है पर, द विंडो, विंडो पर है, क्या है विंडो पर है? There is a, there is a message. इसको हमेशा ध्यान में रखना आप, ये जो ए है इसको हमेशा पढ़ने में ए नहीं पढ़ते हैं। इसको जब रीडिंग होती है, जब रीडिंग इंग्लिश की हम करते हैं तो इसको हमेशा आ पढ़ा जाता है। देयर का मतलब होता है वहाँ पर, वहाँ, इसका मतलब होता है है, और इसको ए नहीं पढ़ते हुए इसको आ पढ़ेंगे, इसको आ पढ़ेंगे। मैसेज, वहाँ पर एक मैसेज है। किचन की ओर जाओ, रसोई की ओर जाओ, विंडो पर एक मैसेज रखा है या विंडो पर एक मैसेज है। Meena goes to the window, Meena जाती हैं, गोज का मतलब होता है यहाँ पर जाना। मीना जाती हैं, कहाँ जाती हैं? टू द विंडो, खिड़की की ओर जाती हैं। एंड और रीड्स, पढ़ती हैं, द मैसेज, संदेश को पढ़ती हैं। लुक फॉर अ बोतल, bottle, look for a bottle, बोतल को ढूंढती हैं, बोतल को देखती हैं। इन द बोतल, बोतल में है, बोतल में है, क्या है? देयर इज अ हिंट, एक इशारा है, बोतल के अंदर एक इशारा है। इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? मीना खिड़की की ओर जाती हैं, पढ़ती हैं, एक मैसेज को पढ़ती हैं, संदेश को पढ़ती हैं और बोतल को ढूंढती हैं। बोतल के अंदर है इशारा, जो उसकी मम्मी ने उसको एक इशारा दिया था, एक हिंट दी थी, वो बोतल के अंदर है। Meena finds the bottle, Meena finds the bottle. Meena क्या करती है, जो बोतल है उसको ढूंढ लेती है आखिरकार। शी रीड्स, और क्या करती हैं वो, पढ़ती हैं। यहाँ पर रीड्स, रीड्स का मतलब होता है पढ़ना, सी मतलब वहाँ, वहाँ मतलब मीना से बात है। सी रीड्स, वहाँ पढ़ती हैं, क्या पढ़ती हैं? द मैसेज, संदेश को पढ़ती हैं। और क्या, open the, open the small box, open खोलो, द स्मॉल बॉक्स छोटे बॉक्स को खोलो, ऑन द टॉप ऊपर की ओर, ऑफ द बिग बॉक्स, जो बिग बॉक्स है, बड़ा बॉक्स है, उसको ऊपर की ओर, स्मॉल बॉक्स जो छोटा बॉक्स है उसको क्या करना है, खोलना है।
मीना, जो मीना है, ओह, अरे there are sweets for me यहाँ मेरे लिए मिठाई है। Thanks thank for thank you माँ। माँ का शुक्रिया करती है, माँ को धन्यवाद देती है। Seema it's my turn now it's my turn now अब सीमा कहती है, अब मेरी बारी है, मदर, माँ माँ क्या कहती है, माँ क्या कहती है, द क्लू इज़, माँ का इशारा, your, sorry, your clue is, your clue is, माँ इशारा देती है, किसको इशारा देती है, सीमा को इशारा देती है। Go to your room, go to your room, अपने रूम की ओर जाओ, एंड लुक, और देखो, बिहाइंड के पीछे, काय के पीछे, योर एलमीरा, अपनी अलमारी की ओर, पीछे की ओर देखो। माँ कहती हैं, माँ क्या कहती हैं, एक इशारा देती हैं, इशारा देती हैं, कैसा इशारा देती हैं, गो टू योर रूम, अपने कमरे की ओर जाओ, एंड लुक बिहाइंड, और देखो, कहाँ देखो, योर एलमीरा, अपनी अलमारी के पीछे की ओर देखो। सीमा फाइंड्स, आखिरकार क्या होता है, सीमा ढूंढ लेती है, सीमा फाइंड्स, सीमा ढूंढ लेती है, द मैसेज, मैसेज को ढूंढ लेती है, एंड रीड्स, और पढ़ने लगती है, इट, उसको पढ़ने लगती है, लुक एट, और देखती हैं। योर बुक सेल्फ, अपने book shelf, she goes to the book shelf, she वहाँ, गोज इसका मतलब होता है जाना, टू द बुक सेल्फ वहाँ क्या करती हैं, गोज टू जाती हैं, द बुक सेल्फ अपनी बुक सेल्फ की ओर जाती हैं। She finds, she she finds उन्हें मिलता है, अ नोट देयर, वहां पर उन्हें क्या मिलता है, एक नोट मिलता है, एक मैसेज मिलता है। क्या मिलता है message, look under your bed, look देखो, अंडर योर बेड अपने बिस्तर के नीचे देखो। बेड का मतलब होता है बिस्तर, इसको यूअर पढ़नी पढ़ते हुए योर पढ़ेंगे। लुक अंडर योर बेड, अपने बिस्तर के नीचे देखो। सी लुक्स, वहां देखती हैं, अंडर द बेड बिस्तर के नीचे, एंड और फाइंड्स अ बॉक्स, और क्या करती हैं, ढूंढ लेती हैं। क्या ढूंढ लेती हैं, अ बॉक्स, एक डब्बे को ढूंढ लेती हैं। सीमा, सीमा क्या कहती हैं, ओह अरे, इट्स हियर, यहाँ, यहाँ पर है। हियर का मतलब होता है यहाँ, इट्स हियर या यहाँ पर है। It is a beautiful box, यह बहुत खूबसूरत बॉक्स है, या बहुत खूबसूरत बक्सा है, या अच्छा बक्सा है, या अच्छा बॉक्स है। There are, there are sweets in it, इसमें मिठाइयाँ हैं। थैंक यू माँ, माँ आपका शुक्रिया, माँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
लड़कियाँ कहती हैं। स्वीट्स इज़ प्लेजर, मिठाइयाँ बहुत ही आनंदित थी। आफ्टर का मतलब होता है के बाद, किसके बाद में? पेन मतलब दर्द और परेशानी के बाद। लड़कियाँ कहना चाहती हैं कि मिठाइयाँ बहुत ही अच्छी लगी, मिठाइयाँ बहुत ही अच्छी थी, आनंदित थी, लेकिन कुछ परेशानियों के बाद। Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe my channel.